नमस्कार साथियों, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Bihar paramedical 2023 की फॉर्म की डेट आ चुकी है और कल से यानी कि 22 अप्रैल से आप लोगों का फॉर्म फिलअप भी स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं इसको लेकर के बोर्ड ने नोटिस जारी कर दी है, जिसमें आपके चारों कोर्स हैं, पीएम है, ठीक है, पी डबल एम है और उसके बाद पीई पॉलिटेक्निक वाला जो होता है वो भी है, ठीक है। उसमें भी एक होता है टेंथ लेवल, ट्वेल्थ लेवल का, तो वो भी रहता है। और पैरामेडिकल में एक टेंथ लेवल होता है जिसे पी डबल एम के नाम से जो जाना जाता है, और एक ट्वेल्थ लेवल के होते हैं पी एम के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इसका अगर डेट देखें फॉर्म फिलअप करने का, तो डेट आपको 22 जो है अप्रैल से शुरू होकर के 16 मई तक का डेट दिया गया है। मतलब पूरा पूरी अगर हम बात करें तो आपको जो है 25 दिन का जो है डेट दिया गया है। इसमें आराम से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट हैं फॉर्म थोड़ा निगरानी से फिलअप कीजिए, ठीक है। वहाँ पर आपके नाम, फादर्स नेम, आधार कार्ड और डॉक्यूमेंट्स वाला जितना भी चीज़ है, जैसे कि आधार रिलेटेड जो है एड्रेस जो होता है, उसमें आप गलती नहीं कीजिएगा, नहीं तो काउंसलिंग के टाइम में आपको बहुत दिक्कत होगी, ठीक है। तो बहुत सारे पिछले बार भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट आए जिसके नाम में या एड्रेस में गलती होने के कारण आधार कार्ड से मैच नहीं करता था, तो उसके जो है काउंसलिंग के समय में दिक्कत आई। ऐसा नहीं कि नहीं हुआ, लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत आई, एफिडेविट वगैरह लगवाना पड़ता है, है ना। तो ये सब चीज़ को ध्यान में रखना। अब है कि सर एग्ज़ाम कब होगा, फॉर्म तो बहुत जल्दी आ गई, जैसे कि उम्मीद था कि मई के बाद फॉर्म आएगी। बिल्कुल फॉर्म जो है मई के बाद ही आना था, क्योंकि मई के बाद ही फॉर्म आती है जनरली। लेकिन इस बार जो है मई से पहले फॉर्म दे दी, तो आपकी एग्ज़ाम की जो डेट है वो अब समझ लीजिए कि आपका एग्ज़ाम जो है जुलाई में, ठीक है, एक से लेकर के पंद्रह जुलाई के बीच आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। एक से लेकर के पंद्रह जुलाई के बीच आप लोगों का एग्ज़ाम हो जाएगा। तो तैयारी को पूरा स्पीड कर दीजिए, जितना अभी तक पढ़े हुए थे जीके में खास तौर पर जितने भी स्टूडेंट हैं सब लोग विविध का चैप्टर पूरा कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि हर ईयर पाँच क्वेश्चन वहाँ से आता ही आता है, ठीक है। पाँच क्वेश्चन फिक्स रहता है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप देखें तो वहाँ से पाँच क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ेगा। और याद रखें यूनिक का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसको ज़रूर आप लोग कम से कम एक बार सॉल्व करें, क्योंकि वहाँ पर जो है जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, भले उसमें थोड़ा बहुत एरर है उसको ध्यान में रखिएगा, उसको अच्छे से कीजिएगा, लेकिन आप ज़रूर उसको ट्राई करें, सॉल्व करें, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि आपके हर एक एग्जाम में जीके में, एटलीस्ट जीके में और हिंदी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आते हैं, पिछले पाँच साल के क्वेश्चन आते रहते हैं जनरली, तो आप इसको ज़रूर फाइंड आउट करके और सॉल्व करें। मैथ में बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे सर कि फॉर्म तो सारे लोग बता दिए हैं, लेकिन अब क्या पढ़ना है वो भी थोड़ा बता दीजिए। तो इसीलिए मैं इसमें कुछ कुछ एक्स्ट्रा भी बता रहा हूँ कि मैथ में आप लोगों को टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन फिक्स रहता है हर साल, तो वहाँ से ज़रूर कीजिए। साथ ही आप लोगों को पता होगी कि रेशियो यानी कि अनुपात और समानुपात, ठीक है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से एक से दो क्वेश्चन फिक्स रहती है, तो ज़रूर करें। परसेंटेज कभी ना देने वाला ऐसा चीज़ ही नहीं है, तो परसेंटेज को भी पूरी तरह से कंप्लीट करें। साथ ही साथ ही मैं बोल दे रहा हूँ कि आप लोग जो है परसेंटेज के बाद लॉस एंड प्रॉफिट से एक क्वेश्चन आने की हंड्रेड परसेंट चांसेस रहती है, तो उसको भी कंप्लीट कर लीजिए। साथ ही आप लोग बताइए कि क्या crash course लॉन्च किया जाए इसका, या बस आप लोगों को क्वेश्चन करवा दिया जाए यूट्यूब पर इम्पोर्टेंट, या crash course बहुत ही नॉमिनल रेट में केवल एक सौ पचास रुपया में crash course लॉन्च कर दिया जाए। जो बाहरी स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं मेरे साथ जुड़ करके, जो Bioworld में पहले से एडमिशन ले चुके हैं उसको crash course लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो बाहरी बच्चे हैं किसी अन्य टीचर के पास पढ़ रहे हैं वो अगर चाहे तो crash course ले सकते हैं। इसके बारे में नीचे कमेंट में बताइएगा। और भी अगर एग्जाम से रिलेटेड कोई जानकारी आपको चाहिए तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा। बाकी मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।